सभी को हार्दिक नमस्कार। और एक जो विशेष प्रयास सोमू जी के द्वारा किया गया है, संपूर्ण भारत के शिक्षाविदों को एक मंच पर लाकर, जिसे टीचर EDUCATORS ग्रुप का नाम दिया गया है, उन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया है और फेसबुक पर भी जो आज की महती आवश्यकता है, जिसमें ऑनलाइन शिक्षण हमारी एक आवश्यकता बन गई है, उसको उन्होंने एक मूर्त रूप दिया है, जिसमें विभिन्न विषयों पर जो कि शिक्षक समूह की बातों को विद्यार्थी वर्ग तक बहुत आसानी से पहुंचाता है। और मैं कल ही देख रही थी कि इतने अधिक संख्या में विद्यार्थी और इसके देखने वाले शिक्षक समूह हैं, तो वो सभी जिस प्रकार से इसमें एक इससे ज्ञानार्जन कर रहे हैं, तो अपने आप में एक अनूठा प्रयास है। और विभिन्न विषयों पे मैं भी साक्षी रही हूँ, मैंने भी देखा है, इसमें बड़ा ही ज्ञानवर्धक प्रयास ये रहा है। तो आज का जो विषय सोमू जी ने मुझे कहा था कि प्राचीन भारत की वैज्ञानिक विशेषता और वर्तमान शिक्षा में उसकी प्रासंगिकता, बहुत कुछ कहा गया है, बहुत कुछ कहा जाता है भारत की प्राचीन वैज्ञानिक विशेषज्ञता को लेकर, लेकिन कभी-कभी प्रश्न भी उठाए जाते हैं कि जो बीत गया और जो हम थे, विश्वगुरु थे, उसकी बात आज क्यों होती है, आज इसकी क्या आवश्यकता है प्राचीन भारतीय विज्ञान को पढ़ने और पढ़ाने की। मेरा हमेशा से ये मानना रहा है कि जब तक बुनियाद नहीं मजबूत होगी, उस पे इमारत मजबूत नहीं बनेगी। शायद विश्व की सारी सभ्यताएं मिट गईं, चाहे बेबीलोन की आप बात करें या दूसरी अन्य ग्रीक रोमन सभ्यता, सभी समाप्त हो गए, मगर भारतीय सभ्यता अगर आज तक रही है तो शायद जो हमारी नींव की ईंट, जो हमारी ज्ञान परंपरा रही है, उसका जो ज्ञान रहा है, वही मुझे लगता है उसने हमें पूरे विश्व में आज भी खड़ा करके रखा है। कुछ दिनों पहले ये बात हो रही थी कि पूरी दुनिया में वैश्विक आर्थिक मंदी हुई कुछ वर्ष पहले, मगर उस समय भी हम खड़े रहे। आज भी जो स्थिति है पूरे विश्व में कोरोना की वजह से, आज भी हम पूरी तरीके से सक्षम हैं और अपनी परिस्थितियों को कोरोना की वजह से हम निपटने में पूरी तरह सक्षम हैं, प्रयास भी चल रहा है और इतनी बड़ी जनसंख्या के होते हुए भी हम उसको किसी न किसी तरीके से संभाले हुए हैं। तो मुझे लगता है कि जो हम बात अपनी परंपराओं की करते हैं उसमें विज्ञान का बड़ा ही महत्व है।
और भारत की वैज्ञानिक विशेषज्ञता पूरा विश्व इसको आज मानता है। इसको जानने की, परखने की आवश्यकता इसलिए है क्योंकि मैं हमेशा ये कहती हूँ कि बिना विशेष एडवांसमेंट के, बिना विशेष एडवांस एपरेटस के, उपकरणों के, जिस प्रकार हमारे मनीषियों ने ज्ञान विज्ञान दिया वो आज भी प्रेरणा स्रोत है। हम बहुत सारे क्षेत्रों में आगे थे मगर आज भी हैं। उस क्षेत्र की विशेषज्ञता को शोध करने की आवश्यकता है और ऐसा नहीं है कि शोध नहीं हो रहे हैं, पूरी दुनिया में शोध हो रहे हैं, भारत में शोध हो रहे हैं। और हमारी जो गणित के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में जो विशेषज्ञता थी वो एक प्रकार से प्रमाणित है, मगर उसको पुनः पुनर्जीवित करने की आवश्यकता है। आज भी सत्तर वर्षों के पर पश्चात भी हम जो इतने आज़ादी के बाद भी अगर हम अपनी शिक्षा में, अपनी पुस्तकों में, अपने पाठ्यक्रम में अगर प्राचीन भारतीय ज्ञान विज्ञान को नहीं लागू कर पाए हैं तो शायद इसमें हमारी मैकाले की जो शिक्षा पद्धति है उसकी जो मानसिकता है वो भी बहुत हद तक जिम्मेदार है। और जहाँ तक हम आज भी क्रोनोलॉजी की बात करें, जो हम भारतीय इतिहास में या विश्व इतिहास में क्रोनोलॉजी की बात करते हैं, तो इसमें भारत में एक पूर्वाग्रह की भी बात रही है। शायद हमें जो विज्ञान जो हम आधुनिक पढ़ रहे हैं उसमें हम इतने आठ नौ सौ साल हम गुलाम रहे, तो हमारी सभ्यता और संस्कृति को कमतर आंकने की जो प्रवृत्ति थी उसमें ये बार बार मानने के लिए हमें विवश किया गया कि हमारा इतना पुराना इतिहास नहीं है। चाहे वो कहते तो हैं कि हजारों वर्ष हम कहते हैं कि हमारा पुराना है, प्रमाण भी हैं हमारे इतिहास के, मगर पश्चिमी चश्मे से जो देखने की परंपरा है वो शायद ढाई तीन हजार वर्षों से पहले नहीं जाती है। खैर, हमें इन विवाद में नहीं पड़ना है। काफ़ी कुछ कहा गया कि आर्य बाहर से आए, कारवां आया गया और हिंदुस्तान बसता गया, तो शायद बसता गया की परंपरा मैं आज थोड़ा सा अपनी बात रख के विज्ञान की जो विशेषज्ञता है उसमें आगे बढ़ूंगी, क्योंकि हमें इन विवादों में नहीं पड़ना है। पूर्णतः विज्ञान को वैज्ञानिक दृष्टि से हमें प्रतिष्ठित करना है और उस पे हम चर्चा करेंगे। एक जो छोटी सी बात मैं कहना चाहती हूँ कि जो ये कहा जाता है कि आर्य बाहर से आए हैं, शायद संपूर्ण विश्व में किसी को भी इस बात पर शक नहीं है कि ऋग्वेद प्राचीनतम पुस्तक है। प्राचीनतम पुस्तक में जब ये कहते हैं कि आर्य भारत जन्मभूमि की बात कहते हैं, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, और भारत को रेवा खंड का एक हिस्सा कहा जाता है, तो आर्य मतलब सभ्य, सुसंस्कृत। जब इतना सुसंस्कृत सुसंस्कृत व्यक्ति है, इतने सुसंस्कृत लोगों लोग आर्य यहाँ पर हैं, तो वो कैसे अपने इतिहास के बारे में नहीं बताएंगे कि वो कहीं बाहर से आए थे। संपूर्ण वेदों में, वेदांगों में, सभी जगह आर्यों ने अपनी मातृभूमि भारत को ही माना है। तो ये पूर्वाग्रह जो है एक विशेष वर्ग तक मैं उनके लिए छोड़ती हूँ, वो उस पूर्वाग्रह के साथ रहें। हमें अपने विज्ञान ज्ञान पे गर्व होना चाहिए और हमारी जो आगे की संतति है, हमारा आगे का जो शिक्षक वर्ग और जो हमारे आगे के विद्यार्थी हैं, उन्हें इस गर्व के साथ जीने की अनुभूति हमें देना चाहिए और जो हमारी वैज्ञानिक विरासत है हमें उनको देने का प्रयास करना चाहिए। मैं जो भारत की विशेषज्ञता की बात कर रही हूँ तो उसमें कुछ चीज़ें जैसे याज्ञवल्क्य ऋषि कहते हैं कि विज्ञान कुछ नहीं बल्कि ब्रह्मांड के रहस्यों को जानने की क्रिया है। इसी तरीके से अगर हम पश्चिमी विचारकों की बात करें तो मैक्स मुलर कहते हैं कि भारत क्या हमें शिक्षा दे सकता है, तो उसमें शिक्षा में उन्होंने विभिन्न विज्ञान के भागों की बात की है कि भारत इन इन क्षेत्रों में पारंगत हासिल हासिल थी और पूरी दुनिया, पूरा विश्व भारत के इस ज्ञान विज्ञान का कर्जदार है। खैर, हम आत्ममुग्धता और आत्म प्रशंसा की बात ना करें, हम अब बात जो करेंगे प्रमाणिक तौर पे विश्व को हमने क्या दिया और विश्व ने हमारी किन चीजों को किन रूप से लिया। सबसे पहले तो एक हम विज्ञान से जाने से पहले हम भाषा की बात करें। संस्कृत भाषा पूरी तरीके से आज भी कंप्यूटर के लिए सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है, क्योंकि उसमें जैसा बोला जाता है, जैसा उच्चारण किया जाता है, वैसा ही उसमें लिखा जाता है, पढ़ा जाता है, कहा जाता है। तो ये बात जब पश्चिमी विश्व भी कंप्यूटर के लिए मान रहा है, जो इंडिक यूरोपियन लैंग्वेजेस हैं, भाषाओं की जो बात होती है, उनकी भाषा में 50% शब्द संस्कृत के आते हैं। चाहे पितृ यहाँ से जाके वहाँ फादर बन गया, मातृ वहाँ जाके मदर बन गया, जो भ्राता है वो बिरादर बना अरब से और उसके बाद आके वहाँ ब्रदर बन गया। तो ये हुई भाषा की विशेषज्ञता। हम बात कर रहे थे विज्ञान की विशेषज्ञता। मैंने याज्ञवल्क्य का, मैक्स मुलर का, ह्वेनसांग वगैरह भी बाद में आए। इन्होंने भारत के बारे में, मेगास्थनीज ने इंडिका में बहुत कुछ वर्णन किया कि किस प्रकार हम भौतिक रूप से, सामाजिक रूप से हम उन्नत थे। इसके साथ ही ज्ञान और विज्ञान की हर हमारी परंपरा, और शायद ज्ञान तो इतना था कि नालंदा का की जो लाइब्रेरी जलाई गई तो वो महीनों तक जलती रही, इतनी पुस्तकें उसमें थी। तो हम जब इन ज्ञान और विज्ञान को समायोजित करें और विज्ञान को जब भारतीय दृष्टि से देखें तो भारत में विज्ञान विज्ञान की बात होती है। कैसे ब्रह्मांड की, जैसे मैंने आपको बात की कि याज्ञवल्क्य ने कहा कि ब्रह्मांड के रहस्यों को जानना, इसका मतलब हजारों वर्ष पहले भी हमें पता था कि ये जो ब्रह्मांड है, जो यूनिवर्स है, वो अंडे के आकार का है। और आज का विज्ञान भी कहता है कि अंडा अंडे की तरह हमारी जो सोलर सिस्टम है वो एग शेप में है, पृथ्वी भी एग शेप में है। और जो हम बात करते हैं, हमारे वैज्ञानिक मनीषी कहते थे कि ब्रह्मांड अनंत है। इसी तरीके से शिव को भी कहा गया है कि अनादि और अनंत, तो शिव को माना गया है प्रकृति का रूप। तो जब हम ब्रह्मांड के रूप में विश्व की, यूनिवर्स की कल्पना करते हैं तो ये हमारे मनीषी ही करते थे। ऋग्वेद में आप पढ़ेंगे तो अपनी मातृभूमि के साथ साथ जब वो सूर्य की कल्पना करते हैं तो वो कहते हैं कि श्वेत घोड़ों में सात सफेद घोड़ों में सूर्य सवार है। तो ये सात सफेद घोड़े क्या हुए? आज का फिजिक्स क्या ये नहीं कहता है कि प्रकाश की सात किरणें हैं और ये सातों रंग मिलकर सफेद रंग बनाते हैं, श्वेत रंग बनाते हैं? तो कहीं ना कहीं भारतीय माइथोलॉजी वो रच बस गई है विज्ञान से, और वो कॉमन मास जिसको हम कहेंगे, आम जनता को वो सारी चीज़ें हम नहीं पढ़ा सकते हैं, क्योंकि कालांतर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई जिसमें वो उस चीज़ को पूर्ण रूप से, वैज्ञानिक रूप से हर आ, समाज में होता है कि कुछ लोग पढ़े लिखे होते हैं और कुछ उतने नहीं होते हैं, तो एक जो कॉमन मास है वो इतने गूढ़ विषयों को नहीं समझ सकता है, तो वैज्ञानिक चीज़ें उसको जीवन के साथ समझाई गई। तो भारत में विज्ञान जो है जीवन का हिस्सा रहा, संस्कृति का हिस्सा रहा। मैं आगे बात करूंगी षड दर्शन किस प्रकार उन्नत रूप में आए, लेकिन फिल, फिलहाल मैं थोड़ा सा चर्चा करना चाहती हूँ कि हमारे जीवन में किस प्रकार विज्ञान समाहित है। आप सभी परिचित हैं, फसलें कटती हैं तो हमारे होली दिवाली जैसे त्यौहार होते हैं, बैसाखी होती है, रंग पंचमी होती है, हमारी ऋतुएं हैं, हमें ऋतुओं का ज्ञान है और ऋतुओं के हिसाब से हमारे त्यौहार होते हैं। कपड़े हमें कपास बनाना आता था, या जो भी चीज़ें हैं हमारी, हम सुबह के भोर के समय अर्घ देने की बात करते हैं और ये कहा जाता है कि आठ बजे के पहले सूर्य की जो रश्मियाँ होती हैं उसमें इंफ्रारेड रेज सबसे ज़्यादा होती है जो शरीर में हीलिंग प्रॉपर्टी करती हैं। तो हमें सुबह नहा के नदियों में अर्घ देने का जो हमारे यहाँ है, हमारे यहाँ तुलसी की पत्ती, तुलसी के पेड़ की बात की गई है। हमारे घरों में, गांव में आप देखेंगे एक त्रिकोण होता है जिसमें बरगद, पीपल और नीम घरों के बाहर ये लगाए जाते हैं। सबसे ज़्यादा बरगद में, बरगद की जड़ों में जमीन को जकड़ के रखने की प्रवृत्ति होती है और इसी एंटीसेप्टिक गुणों से आप परिचित हैं। पीपल सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देता है और जो ये बड़ी कहावत है ना कि पीपल का पेड़ नहीं काटना चाहिए रात को, उसमें भूत हैं, पिशाच हैं, जो अभी बाद में कालांतर में बातें आई, इसका वैज्ञानिक आधार यही है। आज भी पीपल को ज़्यादा से ज़्यादा लगाने की बात होती है। खैर, ये तो हुई बात कि हम हल्दी नीम, आज जो अमेरिका हल्दी पे पेटेंट करा रहा है तो हम शोर मचाते हैं। एलोवेरा के नाम पे जो फैशनेबल वस्तुएं आ गई, हमारे यहाँ घृत कुमारी है, आयुर्वेद है, तो ये तो हमारे जीवन का ही हिस्सा है।
और दादी नानियों के नुस्खे की जो बात है, घर के बड़े बूढ़े ही हमारी आधी बीमारी दूर कर देते हैं घरेलू उपचार से, तो ये तो एक जीवन में हमारे विज्ञान रहा है। तीज त्योहार, हमारे नक्षत्र, नाम, राशि, जीवन के संस्कार जो अठारह हैं, वो सब के सब विज्ञान आधारित हैं। कर्ण छेदन पे आज बात होती है, मुंडन संस्कार की जो हम बात करते हैं, यज्ञोपवीत की जो बात होती है, वो सब के सब विज्ञान आधारित है और आज हम इस चीज़ को मानते भी हैं। अब मैं बात करूंगी भारतीय दर्शन। ये तो बात हुई कि भारत में किस प्रकार हमारे जीवन में, संस्कृति में विज्ञान रचा बसा था, और यहाँ तक कि पढ़े लिखे नहीं, जो कम पढ़े लिखे लोग थे वो भी पूरी तरीके से वैज्ञानिक चीज़ों को मानते थे। किस प्रकार शाम को या सुबह किस प्रकार रहना चाहिए, क्या भोजन करना चाहिए, क्या पथ्य है, क्या अपथ्य है। यहाँ तक कि कृषि प्रधान देश था, मौसम की भविष्यवाणियां भी हमारे ऋषि मुनि करते थे। तो इन सब चीज़ों के साथ साथ हमारा जीवन बड़े ही वैज्ञानिक पद्धति से था। जीवन को बड़े ही वैज्ञानिक ढंग से मानव के मनुष्य के जीवन को शतायु माना गया, यानी कि सौ वर्ष का मनुष्य है और सौ वर्ष का जीवन होना चाहिए मनुष्य का। पच्चीस पच्चीस आप सभी परिचित हैं कि ब्रह्मचर्य है, उसमें गृहस्थ है, वानप्रस्थ है और संन्यास है। और इसी तरीके से समाज को भी बांटा गया था। और एक जो बहुत अच्छी बात थी, हमारे यहाँ बेरोजगारी की समस्या नहीं थी। आज जो आजकल बहुत कहते हैं कि हमारे यहाँ बेरोजगारी की समस्या है, अपने अपने कर्म के अनुसार उनका बेटा या परिवार के लोग लिगेसी ले, ले लेते थे और जो जिसका जिस परिवार का जो रोजगार होता था वही पीढ़ी दर पीढ़ी चलता था। तो शायद इसमें मतभेद हो सकते हैं, समय के साथ परिस्थितियां बदली, बेरोजगारी की बात आ गई। मेरा ये कहना है कि बड़े ही वैज्ञानिक ढंग से हमारा जीवन व्यवस्थित था और हमारा समाज भी व्यवस्थित था, जिसे आजकल सोशल नेट कहते हैं। वो एक बड़ा ही बड़ा ही सुंदर ताना माना था, जिस ताना बाना था, जिसमें विज्ञान अपने आप, जिसे कहते हैं नेचुरली फ्लोरिशिंग, प्राकृतिक रूप से विज्ञान हमारे जीवन में जुड़ा था। वैज्ञानिक जीवन पद्धति थी, जीवन को हमने चार भागों में बांटा हुआ था। और जो हमारे शंकराचार्य की जो बात होती है, उन्होंने मठों की स्थापना की, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण को जिस तरीके से जोड़ा गया और लोग ट्रैवल करते थे, तो वो भी एक तरीके से पूरे भारत को जोड़ने का एक प्रयास था। और शायद यहीं पे मैं झुठलाना चाहूंगी जो ये कहा जाता है कि आर्य बाहर से आए थे। आर्य सभ्य सुसंस्कृत शिक्षित थे और वो अपनी मातृभूमि यही मानते थे। अब मैं बात करूंगी षड दर्शन की। हमारे यहाँ जीवन दर्शन और शिक्षा दर्शन दोनों ही मैं बात कर रही थी कि जुड़े हुए थे। बहुत सारे ऋषि मुनि हुए, ज्ञान परंपराएं रही, और जो हम पढ़ाते हैं कि प्राचीन भारत में शिक्षा कैसी थी, आप सभी परिचित हैं, उसको मैं पुनः बोलने की आवश्यकता पुनः नहीं बोलूँगी। लेकिन जो एक दर्शन की बात होती थी वो आगे बढ़ती गई, बढ़ती गई। और जो षड दर्शन हुए उसमें छह दर्शन थे। उसमें हमने छह दर्शन में न्याय जो गौतम ऋषि के द्वारा प्रतिपादित था, और जैसे हम आजकल आइडियलिज्म, प्रैग्मेटिज्म पढ़ते हैं और उसमें हम बताते हैं कि विभिन्न इसमें शिक्षा शास्त्री जुड़े हुए थे, उसी तरीके से न्याय दर्शन गौतम मुनि द्वारा प्रतिपादित था, लेकिन इसमें बहुत सारे वैज्ञानिक जुड़े हुए थे जिन्होंने उनके ज्ञान को आगे बढ़ाया। दूसरा था वैशेषिक दर्शन जो कणाद ऋषि के द्वारा था, जिसमें उन्होंने फिजिक्स और केमिस्ट्री जो आज की है, रसायन और भौतिक विज्ञान, उस पे उन्होंने काफी सिद्धांत दिए थे। दूसरी इसके बाद तीसरा है सांख्य। सांख्य कपिल मुनि के द्वारा प्रतिपादित था, और जो आज हम कहते हैं कि डाल्टन की थियरी जो है, थियरी ऑफ एवोल्यूशन की जो बात होती है, सांख्य मुनि ने, सांख्य में कणाद ने, वैशेषिक दर्शन में कणाद ने बहुत पहले ही एटॉमिक थियरी दे दिया था, परमाणु और अणु की बात की थी। इसमें हम थोड़ा सा डिटेल में बाद में जाएंगे। मैं तीन तक पहुंची हूँ। चौथा इसमें योग था जो पातंजलि ऋषि के द्वारा प्रतिपादित था, और उसमें बहुत सारे ऋषि, बहुत सारे वैज्ञानिक उसमें जुड़े। और उसके बाद पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा। पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा को कुछ लोग वेदांतों की श्रेणी में भी कहते हैं। हमारे यहाँ जैसे मैंने बताया कि ज्ञान परंपरा वेद तो थे ही, उपवेद भी थे, आरण्यक थे, उसमें ब्राह्मण थे, जो आप लोगों ने काफी कुछ इसके बारे में सुना होगा। तैत्तिरीय ब्राह्मण के तो बहुत ज्यादा कोट दिए जाते हैं, उपनिषदों की बात होती है कि किस तरीके से, लेकिन जो पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा है उन्हें एक तरीके से जो पहले के चार जिनकी मैं बात कर रही हूँ, न्याय, वैशेषिक, सांख्य और योग, इन चारों दर्शन का निचोड़ कहा जाता है। तो जो हम बात इसमें आगे करेंगे कि न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योग, पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा को वर्तमान विज्ञान से हम जोड़ने का प्रयास करेंगे। जब हम पूरा इतिहास देखते हैं तो विभिन्न कालखंड हैं। हम वैदिक काल की बात करें, उससे पहले हड़प्पा और मोहनजोदड़ो का समय बोला जाता है। मैंने पहले ही बताया कि क्रोनोलॉजी और कालखंड को लेके बड़ा ही विवाद है। पश्चिमी विचारक और कुछ हमारे यहाँ के भी लोग इस चीज़ को मानने को तैयार नहीं है कि भारत का ज्ञान विज्ञान इतना पुराना है।
और वो उन्होंने हमें जो एक क्रोनोलॉजी दी, और क्योंकि हम कॉलोनियल पीरियड से आए, हम उपनिवे-, उपनिवेशवाद की ही शिक्षा हम ले रहे हैं, तो बाद में भी सत्तर सालों में विशेष प्रयास मुझे नहीं लगता कि हुआ है जिसमें हम शोध करें कि हमारे ज्ञान विज्ञान कितना पुराना है। तो फिलहाल जो एनसीईआरटी की किताबें हैं वही प्रमाणिक हैं, यूपीएससी में भी उसी क्रोनोलॉजी को माना जाता है। तो हम भी जो चर्चा करेंगे उसी क्रोनोलॉजी को लेकर हम करेंगे कि वैदिक काल को आमतौर पे 2500 बीसी में बोला गया, उत्तर वैदिक काल उसके बाद आया, बौद्ध और जैन काल को 500 से 300 बीसी बोला गया, मौर्य काल 321 बीसी रहा, गुप्त उसके बाद जैन काल हुआ, उत्तर मौर्य काल हुआ, गुप्त काल हुआ, जिसे 469 से 700 एडी कहा गया, जो हमारे एनसीईआरटी की किताबों में दिया। आपके अपने हो मत हो सकते हैं, मैं भी इससे बहुत सहमत नहीं हूँ, लेकिन हम जो चर्चा बढ़ाएंगे तो इन्हीं कालखंडों को लेकर हम बात करेंगे कि भारत की वैज्ञानिक विशेषज्ञता किस प्रकार थी। सबसे पहले अगर हम भारतीय ज्ञान विज्ञान को देखें तो ये प्रमुख रूप से सात भागों में बटा हुआ दिखता है। सबसे पहला होता है भाग इसमें ज्योतिष व खगोल विज्ञान। भारत की विशेषज्ञता सबसे ज़्यादा इस क्षेत्र में थी और पूरे विश्व को अगर हम कहें कि पूरा विश्व कर्जदार है भारतीय खगोल और एस्ट्रोनॉमी जिसे आज कहेंगे ज्योतिष व खगोल विज्ञान की, तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। दूसरा जो क्षेत्र मैंने चुना है जो आज चर्चा के लिए, तो उसमें गणित था। गणित को भी विज्ञान कहा गया है हमारे यहाँ। इसमें तीसरा जो भाग था भौतिक व रसायन विज्ञान, जिसमें प्राचीन भारतीय विज्ञान की विशेषज्ञता थी। चौथा भाग है शरीर चिकित्सा विज्ञान, और आप सभी आयुर्वेद से परिचित हैं, जब हम आगे बढ़ेंगे तो इसमें चर्चा करेंगे। जो पांचवा था उसमें था अर्थशास्त्र व मुद्रा विज्ञान, जिसको हम इकोनॉमिक्स एंड कॉइनेज साइंस कहते हैं, वो भी एक विज्ञान के रूप में माना जाता था। इसके बाद आता है योग विज्ञान। हम सभी परिचित हैं योग से, तो उसमें शरीर चिकित्सा और योग विज्ञान का बहुत हाथ था। और इसमें सांख्य और योग विज्ञान के रूप में अगर हम भारतीय ज्ञान विज्ञान की खोज करें तो एक तरफ सांख्य परंपरा है और दूसरी तरफ योग विज्ञान है। सांख्य जैसे आज हम जंतु विज्ञान की बात करते हैं, बायोलॉजी जो हम पढ़ते हैं वो शायद उस समय का सांख्य था, और योग जो है मन और शरीर की चिकित्सा की बात होती है वो है। उसके बाद जो मैं अंतिम सातवां जो मैं आपसे बात करूंगी वो है वास्तु विज्ञान, जिसको हम आर्किटेक्चर कहते हैं, भारत की विशेषज्ञता वास्तु विज्ञान में। सबसे पहले मैंने जो भाग लिया था आपसे चर्चा करने के लिए वो है ज्योतिष व खगोल विज्ञान।
सारी दुनिया जब बात कर रही थी कि पृथ्वी चपटी है और कोपरनिकस को विष दे दिया जाता है कि जब वो कहता है कि पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमती है, earth revolves around sun. When Copernicus says he was poisoned, but in our India, हमारे यहाँ बहुत पहले आर्यभट्ट पांचवी सदी में कह देते हैं इसको कि पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूम परिक्रमा करती है। और इस बात को तो छोड़ दीजिए, पृथ्वी की गति, विभिन्न ग्रहों की गतियां बिना किसी एडवांस एपरेटस के। तो शायद विशेषज्ञता हमारी इस क्षेत्र में आगे जब बढ़ती है तो उसमें एक और बात है, वराह मिहिर का बहुत काम है और वह वराह मिहिर ने इसमें ब्रह्मांड के रहस्यों को जानने की कोशिश की है। एक जो एस्ट्रोनॉमी में, जिसे हम खगोल विज्ञान, ज्योतिष विज्ञान में हम आगे बात करेंगे, उस समय हमारे यहाँ हम जिसे नक्षत्रों की बात होती है, रात को हम नक्षत्र देखते, हमारे ऋषि मुनि देखते थे और उन्होंने उनकी गतियों के बारे में, नक्षत्रों के आकार प्रकार के बारे में, हमारी जो राशियां हैं इन्हीं नक्षत्रों के आधार पे ज्ञात की गई, विभिन्न ग्रहों की बात की गई। सप्तऋषि की एक छोटा सा उदाहरण है जो बच्चा बच्चा भी जानता है कि सप्तऋषि आकाश में है। उसी तरीके से हम सब वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ राशि, ये सब की बात करते हैं। जो राशियों की गणना है वो एक पोंगा पंथ कह के आप जो टाल, हम जो मजाक उड़ाते हैं, वो पोंगा पंथ पूरी तरीके से वैज्ञानिक है, जिसको शायद जो नहीं समझ पाते हैं वो पोंगा पंथ कहते हैं। पूरे आ, आसमान की जो हमारी आकाश गंगा है उसमें विभिन्न तारों की संरचना के आधार पर हम जब बात करते हैं, हम ग्रहों के बारे में बात करते हैं और जब हम ये कहते हैं कि पृथ्वी तो आकाश गंगा का एक भाग है और ऐसी असंख्य आकाश गंगाएं हैं और ब्रह्मांड अनंत है, तो ये जो अनादि और अनंत की बात है, आज का विज्ञान भी यही कहता है कि यूनिवर्स इज इन्फिनिट. इन्फिनिट का जो कॉन्सेप्ट है वो भारत से ही सारी दुनिया में गया। तो नक्षत्र, ज्योतिष, वेदांग, सूर्य और चंद्रमा, सबसे पहले मास, जो चंद्रमा को मासकृत कह के भी कहते हैं, इसके द्वारा मासों का निर्माण हुआ, जो हमारे वर्ष के जो पंचांग के द्वारा पंचांगों का निर्माण हुआ, जो हम चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़ जो होते हैं वो चंद्र राशि के द्वारा किए गए। और चंद्रमा के आकार के घटने बढ़ने के हिसाब से हमने मासों का निर्माण, महीनों का निर्माण किया।
और जो नक्षत्र में कैलेंडर, पूरी दुनिया में कैलेंडर का भी जो विज्ञान है, जो पंचांग की बात है, वो भारत से ही गई। उसके बाद सूर्य के आधारित, शायद ये लोगों में एक मिसकंसेप्शन है कि भारत का जो प्राचीन विज्ञान था, जो कैलेंडर था, पंचांग था, वो चंद्र आधारित है और जो पश्चिमी विश्व है उनका सूर्य आधारित कैलेंडर है। हमारे यहाँ बाद में पांचवी सदी में सूर्य आधारित कैलेंडर आया और जो विश्व में वो गया वो रोमक कैलेंडर के द्वारा गया, रोम में वो गया और उसको सूर्य के, सूर्य और चंद्र दोनों ही कैलेंडर का श्रेय भारत को जाता है पंचांग बनाने का। इसमें जो सात दिन की जो कल्पना है भारतीय ज्योतिष में, हमने सात दिन बनाए। अक्षांश और देशांतर हमारे प्राचीन विज्ञान में पाया जाता है। पृथ्वी अपने अक्ष पे टिकी हुई है, पृथ्वी टिल्टेड है, थोड़ी सी टेढ़ी है, सूर्य के चारों तरफ घूम रही है। बृहस्पति, मंगल, सूर्य, चंद्रमा और बहुत सारे ग्रह, शुक्र, सबकी कल्पना हमारे वेदों में मिलती है। आश्चर्य की बात है, हजारों साल पहले बिना किसी एडवांस उपकरणों के, बिना किसी बहुत ही आधुनिक उपकरणों के हमारे वैज्ञानिकों ने ज्ञात किया अक्षांश और देशांतर को, ग्रहों की गतियों को ज्ञात किया। उन्होंने यूनिवर्स की ब्रह्मांड के रूप में कल्पना की, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव की कल्पना की, जिसे हम नॉर्थ पोल और साउथ पोल कहते हैं। मौसम की कल्पना की गई कि किस प्रकार हमारे यहाँ पृथ्वी की गति के अनुसार मौसम बदलते हैं। जब पृथ्वी सूर्य के पास जाती है तो गर्मी बढ़ती है, गर्मी का मौसम आता है। और छह ऋतुओं की जो बात है, ग्रीष्म, शरद, हेमंत, ये जो सभी छह ऋतु जो हम जानते हैं वो भी हमारे मनीषियों की की आ, का की देन है, जिन्होंने सूर्य से दूरी के आधार पे इन ऋतुओं को दिया। एक और बात, जो शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष है वो भी चंद्रमा के हिसाब से हुआ। तो जब सूर्य चंद्र ग्रहों के हिसाब से हम महीने बना रहे हैं, त्योहार बना रहे हैं, मकर संक्रांति आप सभी परिचित हैं कि अक्षांश, देशांतर, कर्क रेखा, मकर रेखा, कैसे मकर रेखा में जब जाते हैं तो मकर संक्रांति होती है। तो इस तरीके की चीज़ें जो हमारे त्योहार भी जुड़े, ये सब भारतीय नक्षत्र विज्ञान के एडवांसमेंट की बात है। इस पे बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं इसमें कुछ आपसे आपसे इस बारे में कुछ मैं पढ़ना भी चाहूँगी। इसमें एक हमारे यहाँ जैसे कि हम सिर्फ वराह मिहिर के, के बारे में जानते हैं कि उन्होंने पंच सिद्धांतिका लिखी थी और इसमें भारतीय ज्योतिष के पांच उन्होंने भाग किए थे। उसमें मैं थोड़ा सा बताऊंगी आपको सूर्य सिद्धांतिका, वशिष्ठ सिद्धांतिका, पोलिश सिद्धांतिका, रोमक सिद्धांतिका और पैत, पैतामही। तो ये जो पांच वराह मिहिर ने ज्योतिष के बारे में पुस्तक लिखी थी, इसमें ग्रह, नक्षत्रों, गतियों और हमारे ये प्रमाण है, ये सूर्य सिद्धांतिका वराहमिहिर की, जिसमें हमारे उस समय की वैज्ञानिक उन्नति को ये बताते हैं। इसके अलावा हम तो सिर्फ वराहमिहिर की बात करते हैं, उस समय सबसे पुरानी जो प्रमाणिक पुस्तक है वो वृद्ध गर्ग की पुस्तक है। उन्होंने एक पुस्तक लिखी वृद्ध गर्ग संहिता, और उसी समय पाराशर मुनि ने भी नक्षत्र विज्ञान पे, ग्रहों की गति पे बहुत सारे ज्ञान विज्ञान सिद्धांत प्रतिपादित करे। आज का जो रोमन एस्ट्रोनॉमी जो है, जिसको हम सोलर एस्ट्रोनॉमी कहते हैं, जो पश्चिमी विश्व मानता है, वो यहाँ के रोमक सिद्धांत से गया है। और हमारे वहाँ और उनके और हमारे ज्योतिषियों में काफ़ी तर्क वितर्क ज्ञानों का, ज्ञान का आदान प्रदान भी होता था। जैसे मैंने बताया कि ग्रीस में भारतीय एस्ट्रोनॉमी प्रचलित थी, वहाँ का ज्ञान यहाँ पर आया, जो पोलिश सिद्धांत है। और रोमक जो ज्योतिषी ज्योतिष हैं वो हमारे ग्रीस, रोम और भारत, इन तीनों के हमारे आपसी ज्ञान विज्ञान, जो आज हम स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम करते हैं, टीचर एक्सचेंज प्रोग्राम करते हैं, इस तरीके की वैज्ञानिक ज्ञान का आदान प्रदान भी होता था। जैसा मैंने कहा कि वैदिक काल में ज्ञान का जो स्रोत आगे बढ़ा बढ़ा वो मौर्य काल तक आता गया और शायद सबसे उन्नत हम हमारा विज्ञान मौर्य काल में था। आर्यभट्ट जो थे उन्होंने आर्यभट्टीय सिद्धांत दिया। जैसे मैंने अभी बताया कि पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा लगाती है, ये आर्यभट्ट ने कहा था। और आर्यभट्ट एक नहीं है, अनेक आर्यभट्टों की परंपरा है और उनके अनेक शिष्य थे। भास्कराचार्य एक गणितज्ञ भी थे, साथ साथ खगोल और नक्षत्र वैज्ञानिक भी थे। तो इसमें औदिक्य और अर्धरात्रिका दो पुस्तकों का प्रमाण मिलता है, जिसमें ग्रहों की गतियां, वृत्त, खगोलीय घटनाएं, सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, इनका बड़ा ही सटीक विश्लेषण है। ब्रह्मगुप्त को कहा जाता है कि आज का जो न्यूटन का सिद्धांत है, ब्रह्मगुप्त ने उस समय अपनी पुस्तक में लिखा था। इसी के साथ साथ माधव ने गोलाविद, जो स्फीयर्स की बात हम जो गणित में स्फीयर्स पढ़ाते हैं, वो माधव ने अपनी पुस्तिका में लिखा था। आर्यभट्ट, भास्कराचार्य, शतुर्निध, श्रीपति इत्यादि गणितज्ञ उस समय हुए थे। आज हम पाइथागोरस प्रमेय की बात करते हैं, जो वर्ग है, घन है, गिनती, भारत ने सबसे पहले पूरी दुनिया को एक से दस तक की जो गिनती है, शून्य तो एक बड़ी छोटी सी बात है, हम भारत के ज्ञान विज्ञान को बड़े ही छोटे तरीके से कह देते हैं कि भारतीयों ने शून्य का आविष्कार किया। नहीं, भारतीयों ने पूरे विश्व को एक से लेके सौ तक की गिनती दी। एक से दस तक का जो गणना है, उसके बाद आगे जिस तरीके से गिनती आई, पहाड़े आए। कुछ दिनों पहले बड़े एनसीईआरटी में ही बात हो रही थी और कहा गया कि रटना पहाड़ों हमने बंद कर दिया है क्योंकि उससे रटने की प्रवृत्ति होती है। अब याद करिए आपके वेदों को तो श्रुति कहा गया है, पीढ़ी दर पीढ़ी वो सिर्फ जुबानी उसको श्लोकों के आधार पे वो चलता रहा और शायद वो हमें याद करने की जो हमारी परंपरा है, हमारे ब्रेन को एक तरीके से ट्रेन करना ही रटना को अब बहुत ही छोटी दृष्टि से दिखा जाता है। आपको याद होगा हमारे घरों में बड़े बूढ़ों को बड़े पहाड़े याद रहते हैं, आजकल के बच्चों को डिस्करेज किया जाता है। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं उसको याद करने की परंपरा, मस्तिष्क को जो हम शार्पन करने की बात करते हैं, पहाड़े खत्म हो गए हैं तो वो गुलाम हो गए हैं कैल, कैलकुलेटर के। तो वायरस आ गया अगर कंप्यूटर में तो आप सारी चीज़ें भूल जाएंगे, आपकी सारी फाइल्स खो जाएंगी, आपके डिस्क करप्ट हो जाएगा। मगर अगर आपने याद रखा है तो एक तो आपके मस्तिष्क का बहुत अच्छे से ट्रेनिंग हो रही है और आपको इन गैजेट्स पे डिपेंडेंट होने की आवश्यकता नहीं है। तो मैं बात कर रही थी कि हमारी वेदों में श्रुति थी और वैदिक गणित, शायद पूरा विश्व वैदिक गणित के लिए भारत का ऋणी है। गणित को वही स्थान प्राप्त था जैसे कहा भी गया है हमारे शास्त्रों में कि जैसे मोर के सिर पे कलगी होती है और सर्प के सिर पे मणि होती है, वैसे ही गणित का समस्त विज्ञान में सबसे ऊंचा स्थान है। जो ट्रिग्नोमेट्री है वो आज ट्रिग्नोमेट्री में त्रिकोणमिति उस समय था और जो ज्योमेट्री है, ज्योमेट्री थोड़ा सा अलग था, इसको सल्व विज्ञान कहा गया। जो हम बात करते हैं बीज गणित की, अलजेब्रा की, अर्थमेटिक्स की, अंक गणित की, वो सारी भारतीय गणित का एक्सपेंशन है जो आज हम अलजेब्रा पढ़ रहे हैं। और अलजेब्रा के बारे में एक और महत्वपूर्ण बात है, वो अरब में भारत से जो अंक गणित गया उसको अलजब्र कहा गया। अलजब्र जाके वो ग्रीस में अलजब्र हुआ, जो बेबीलोन में जो इजिप्ट की सभ्यता, इराक की सभ्यता उस समय जो थी, जो विभिन्न देशों में, वो भारतीय ज्ञान वहां जाके अलजब्रा हुआ और अरब में वो अलजब्र था। तो मैं बात कर रही थी अंक गणित, बीज गणित और तीसरा जो ज्योमेट्री था वो अलग सल्व विज्ञान कहलाता था। तो ट्रिग्नोमेट्री भी इसमें था। इन चारों ही क्षेत्र में जो वैदिक गणित आज हम पढ़ाते हैं, एक एक छोटे छोटे श्लोकों से बड़े बड़े, जिसमें कागज, पेंसिल, किताब आपको नहीं चाहिए, आपको मोटे मोटे रजिस्टर नहीं चाहिए, एक छोटे से श्लोक से मिनटों में आप बड़े बड़े सवाल हल कर लेते हैं। शायद ये भारतीय वैदिक गणित की का कमाल था जिसके लिए पूरी दुनिया आज इस पे शोध कर रही है और भारत का लोहा मानती है। अब आप कहेंगे, जब मैं बात कर रही थी कि विशेषज्ञता भारत की और वर्तमान में प्रासंगिकता, तो एक क्षेत्र हमने गणित का लिया है। गणित की क्या आवश्यकता है वैदिक गणित को पढ़ाने की, बड़ा बहस होता है। आप तो बड़े थे थे तो अब हैं, अब आप मॉडर्न बनिए।
उस समय बिना किसी कैलकुलेटर के, बिना कंप्यूटर के, कंप्यूटर से भी तेज गति में आप जब श्लोकों को हल कर लेते हैं तो क्या आपके आने वाली पीढ़ी को वो विद्या नहीं आनी चाहिए, वो विधा नहीं आनी चाहिए जिसमें वो वैदिक गणित में पारंगत बने और कंप्यूटर का, गैजेट्स का, कैलकुलेटर का गुलाम ना बने? तो मेरा ये सदा से आग्रह रहा है कि भारतीय गणित जो पूरी दुनिया में फैला, हमने दशमलव दिए, पाई दिया पूरे भारत को, पूरे विश्व को भारत ने बाईस बटे सात जो परिकल्पना है, यहीं पे नहीं, पाइथागोरस प्रमेय जो हम पढ़ते हैं वो हमारे वैदिक गणित में है। त्रिज्या की बात की गई है, पैरा, पेरीमीटर की बात की गई, व्यास की बात की गई है, घन, दशमलव। आश्चर्य होगा अगर दशमलव नहीं है, पॉइंट नहीं है, तो क्या आप गणित की कल्पना कर सकते हैं? तो उसमें शतपथ ब्राह्मण में गिनती शतक की बात हुई है और उसके अलावा घन जिसे क्यूब कहते हैं, स्क्वायर, स्क्वायर के का हम पेरीमीटर जानना, वृत्त का पेरीमीटर जानना जो सर्कल है उसके बारे में, वर्गमूल, घनमूल, दशमलव, पाई, और इसके अलावा पाणिनि ने जो अष्टाध्यायी लिखा है, पाणिनि के अष्टाध्यायी में युग्म और अयुग्म की बात है, क्वार्टाइल इक्वेशन उसमें है। तैत्तिरीय संहिता में छाया, आश्चर्य होगी कि छाया को किस प्रकार हम नापें, जो शेडो है, शेडो को किस तरीके से ट्रिग्नोमेट्री में how to measure shadow, that is also very prominent part of Indian mathematics. तो वर्तमान में इसकी प्रासंगिकता तो है ही, जो उस समय था उस पर और ज़्यादा से ज़्यादा शोध करने की आवश्यकता है। खैर, इस पे बहुत कुछ बताया जा सकता है, बहुत कुछ बात हो सकती है, मगर मैं दूसरा इसमें भाग जो लूँगी वो मैं बात करूँगी आपकी, हम बात करेंगे उसमें फिजिक्स और केमिस्ट्री में हमारी महारत किस प्रकार थी, भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान। आप सभी परिचित हैं, न्यूटन लॉ को हम पढ़ते हैं कि न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का, का सिद्धांत दिया। बाणभट्ट के बारे में कहा जाता है उन्होंने बहुत पहले पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण की बात की थी, और शायद जितने भी आप ग्रंथ पढ़ें भारतीय ज्ञान परंपरा के, उसमें पृथ्वी में चुंबकत्व है, पृथ्वी में गुरुत्वाकर्षण बल है, ये हजारों वर्ष पहले बोली गई है। तो खैर, हम अपनी बात को, हम गुलाम थे, प्रमाणित नहीं कर पाए, और आज से अच्छी परिस्थिति हो ही नहीं सकती जब हम इस चीज़ को हम प्रमाणित करें। हम पेटेंट की बात हो तो पेटेंट ले लें कि हमारा, हमारे ये ये सिद्धांत थे। भौतिक विज्ञान में जो न्याय और वैशेषिक दर्शन, ये जो दोनों फिलॉसफी के स्ट्रीम्स थे उस समय, इनमें सबसे ज्यादा बात की गई थी। न्याय में गौतम मुनि ने मैटर क्या है, तत्व पदार्थ क्या है इसके बारे में बताया। और उनके बाद के जो ऋषियों ने, गौतम के जो डेसिपल थे, उन्होंने मैटर के बारे में बड़े खोज करे और फिजिक्स में, भौतिक विज्ञान में बड़े ही उसमें अच्छे निष्कर्ष आए। और उसके अलावा जो वैशेषिक दर्शन की बात मैंने कणाद के बारे में कहा था, 18वीं सदी में जब डाल्टन कहते हैं कि एटम इज इंडिविजिबल, और हमारे यहाँ हजारों साल पहले कणाद ने एटम के बारे में, अणु और परमाणु के बारे में कहा और परमाणु विभाज्य है, ये बात उन्होंने कह दी। सोचिए, बिना माइक्रोस्कोप के, और शायद माइक्रोस्कोप होगा भी, हम इस पे शोध करें कि उस समय माइक्रोस्कोप था कि नहीं था, और अगर था तो कणाद शायद इतना ज्यादा उन्होंने अणु और परमाणु के बारे में, और यही नहीं रुके, उन्होंने अणुओं के द्वय अणुक और त्वय अणुक की बात की। जो हम बात करते हैं H two O, hydrogen peroxide और बहुत सारे केमिकल्स की, उसकी बात करते हैं, तो कणाद ने एटॉमिक सिस्टम दिया और उसके, और जो गौतम ऋषि का जो न्याय था उसने फिजिक्स की एक पूरी पीढ़ी तैयार की और सांख्य में प्रकृति और पुरुष की बात की। तो इस तरीके से तीन तरीके के विज्ञान हुए, भौतिक, रसायन और बायोलॉजी की जो बात हुई है वो तीनों। इसमें बात जो फिजिक्स में मैटर में बात की, रजोगुण तमोगुण की बात हुई है। पुद्गल जो जैन ऋषि थे, बुद्ध काल तक भी बहुत सारे भौतिक क्षेत्र में जो वैदिक परंपरा चली आई वो हमारे मौर्य काल तक, जैन काल तक, और सबसे ज्यादा बौद्ध और जैन काल में, और उसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त मौर्य, इन सभी कालों तक। आप सभी जानते हैं कि गुप्त काल भारतीय इतिहास का स्वर्णिम काल कहा जाता है। तो उस समय आर्यभट्ट के बाद एक पूरी श्रृंखला भास्कराचार्यों की और आर्यभट्ट की, आर्यभट्ट ने मैंने बताया कि आर्यभट्टीय ग्रंथ लिखा, तो हमारे यहाँ वैज्ञानिकों की पूरी की पूरी एक श्रृंखला चली आ रही है। और गुरुत्वाकर्षण, न्यायवर्तिका, उद्योग कारिका, ये सारी जो पुस्तकें थी उनमें इसके प्रमाण मिलते हैं। अब जब मैं बात करूंगी फिजिक्स के बारे में, तो फिजिक्स में गति पे आ, हमारे प्रमाण मिलता है, वेग के बारे में बहुत कुछ किया गया है। इसमें गुरुत्वाकर्षण बल, इलास्टिसी इलास्टिसिटी, आप आश्चर्य करेंगे कि जो किस तरीके से त्वरण बल, इसमें स्पेस और टाइम, आजकल हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में समय, स्पेस और इसके बारे में सवाल पूछे जाते हैं, जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है और क्वालिटेटिव एप्टीट्यूड का टेस्ट होता है, और शायद इसकी नींव हमारे यहाँ पड़ी। मैं बता रही थी कि फिजिक्स में, भौतिक विज्ञान में हमारे यहाँ ग्रंथों में गति के बारे में सिद्धांत दिए गए, वेग के बारे में, वेलोसिटी, गुरुत्वाकर्षण बल, ग्रेविटेशनल फोर्स, इलास्टिसिटी, त्वरण जिसको एक्सेलरेशन कहते हैं, स्पेस एंड टाइम, समय और स्थान, टाइम एंड प्लेस, और द्रव्यों के गुण, जो हम बात करते हैं मैटर, कैरेक्टर ऑफ मैटर, जो लिक्विड सॉलिड के बारे में, ये सारी चीज़ें, द्रव्यों की गति, यहीं पे आप मत रुकिए, surface tension, surface surface tension पे, पृष्ठ तनाव पे हमारे यहाँ वैज्ञानिक खोज हुए हैं। इवेपोरेशन पे फिजिक्स हमारा आगे था, हाइड्रोस्टैटिस्टिक्स पे बात हुई है, फ्लूइड मोशन, विस्कोसिटी, आश्चर्य की बात है ये हमारे ग्रंथों में है। और इसमें वाष्पीकरण पे, ऊष्मा, आप आश्चर्य करेंगे, हीट पे हमारे यहाँ काम हुआ है, ऊष्मा के विभिन्न प्रकार पे बात हुआ है, कंडक्टर, सेमी कंडक्टर जो आज हम पढ़ते हैं हमारे फिजिक्स की किताबों में बहुत पहले है। प्रकाश, लाइट के बारे में, ध्वनि पे फिजिक्स में काम हुआ है। वात्स्यायन ने इस पे भाष्य लिखे थे, उसमें रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन, परावर्तन और अपवर्तन, ये वात्स्यायन के भाष्यों में है। भौतिक व रासायनिक परिवर्तन जो हम फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस आज पढ़ाते हैं फिजिक्स में, उस पे बात हुई है। मैग्नेटिज्म पे बात हुई है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं कहना चाहूंगी, मशीन और मशीनों के प्रकार, अभियंत्रण, इंजीनियरिंग सारी दुनिया को भारत ने दिया। अभियंत्रण हमारे ग्रंथों में मौजूद है। मशीन, मशीनों के प्रकार, इलेक्ट्रिसिटी, विद्युत चुंबकत्व, विद्युत धारा, क्या आश्चर्य की बात नहीं है कि इन इतना ज्ञान हजारों साल पहले था और क्या उसको हमारे विद्यार्थियों को देने की आवश्यकता नहीं है, और वो भी बिना किसी आधुनिक उपकरणों के, बिना किसी विशिष्ट, आज इतनी सुविधाएं हैं, इतना टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, और उस समय ये सारी चीज़ें जो गणित है, विज्ञान है, फिजिक्स और केमिस्ट्री, मैंने कणाद के एटॉमिक थियरी की बात की और फिर गौतम मुनि के तत्व विज्ञान की बात करी, जो बाद में आगे बढ़ा, सांख्य फिलॉसफी और पे हम अभी आएंगे। एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगी, जो केमिस्ट्री का एडवांसमेंट है, हम बड़े आराम से सिर्फ एक छोटा सा उदाहरण देते देते हैं कि कुतुब मीनार में जो मेहरौली का अशोक स्तंभ है उस पर अभी तक जंग नहीं लगा। हमारा केमिस्ट्री तो हड़प्पा काल से था, पॉलिश किए हुए बर्तन वहाँ पे थे, धातुओं के प्रयोग, अलॉय, पीतल वहाँ पे था, तांबे तांबा था। इसका मतलब हम मेटलर्जी में भी उस समय आगे थे। उस समय हड़प्पा काल के जो खिलौने हैं, जो पॉलिश उनके बर्तनों में किया गया है, वो हमारे केमिस्ट्री के एडवांसमेंट के को बताता है। खिलौने हैं, धातुओं का प्रयोग है। एक जो बहुत बड़ी बात थी, सफ़ेद पारा, पारा से दवाइयाँ भी बनती थी और पारे को बर्तनों में और एपरेटस में जो वैज्ञानिक उपकरण थे, मैं आगे जब चरक सुश्रुत के उसमें व्याख्या करूंगी तो मैं आपको बताऊंगी कि पारा का किस प्रकार प्रयोग किया गया। आज समय थोड़ा कम है और ये एक बड़ा ही विशद विषय है, मैं और थोड़ी थोड़ी इसको मैं यहीं पे करके अगले भाग पे आऊंगी। मैं बात कर रही थी कि अब जब हम कहते हैं कि पंच तत्व है तो पंच तत्व ही नहीं, हमारे यहाँ नौ तत्वों की बात की गई थी। उसमें क्षिति, जल, पावक, स्पेस, मोरल वैल्यूज की भी बात की गई थी और मस्तिष्क को भी एक अंग माना गया था। तो नौ तत्व हम हमारे थे, लेकिन कालांतर में हमारे वैज्ञानिकों ने फोकस किया पंच तत्वों पे, जिसमें जल, धरती है, क्षिति, जल, पावक, वायु और आकाश की बात की गई थी और इस पे विभिन्न खोज भी हुए थे। तो इसमें द्विअणुक त्रिअणुक की जो मैं बात करी थी, इसमें किताबें भी बहुत सारी हैं, मिश्र धातुएं के बारे में की थी और वर्तमान शिक्षा में इसमें ज़्यादा से ज़्यादा खोज करने की आवश्यकता है, ज़्यादा से ज़्यादा हमारे छात्रों को बताने की आवश्यकता है कि कैसे लिमिटेड रिसोर्सेज में हम कितने अच्छे तरीके से प्रयोग कर सकते हैं और विज्ञान को आगे बढ़ा सकते हैं। तीसरा जो भाग था, मैं फिजियोलॉजी और मेडिकल साइंस पे आऊंगी, जिसमें हमारी विशेषज्ञता थी। फिजियोलॉजी शरीर क्रिया विज्ञान, जो हम योग में पातंजलि योग सूत्र पढ़ते हैं, पातंजलि ऋषि के द्वारा प्रतिपादित है ये ये फिलॉसफी, योग फिलॉसफी। मगर उसके पहले उत्तर वैदिक काल में अश्विनी कुमारों का वर्णन है। आप सभी ने रामायण सीरियल में देखा होगा वैद्य सुषेण का। तो इस तरीके से वह हमारे यहाँ हजारों वैद्य थे जो गांव में, देहातों में, नगरों में, कस्बों में, हर जगह थे। लेकिन जो पातंज पातंजलि का योग सूत्र है वो बड़ा ही व्यवस्थित है और इसके साथ ही न्याय और जो सांख्य फिलॉसफी है, सांख्य फिलॉसफी में प्रकृति और पुरुष की बात कपिल मुनि करते हैं। बड़े ही आश्चर्य की बात है, डार्विन जब थियरी ऑफ इवोल्यूशन देता है और सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट की बात करता है तो हम उसको थियरी को अपने विद्यार्थियों को पढ़ाते हैं, मगर हम ये नहीं पढ़ाते कि हमारे कपिल ऋषि ने बहुत पहले ही इस चीज़ को बता दिया था, प्रकृति और पुरुष के बीच में संबंध बताए थे। जो आज की मॉडर्न इकोलॉजी है, जो यूनेस्को सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करता है, हमारे यहाँ कहा जाता है कि पेड़ों को मत काटिए, नदियों की पूजा करिए, पहाड़ों को भी, पत्थरों को भी पूजने की बात है। क्या ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं है? हमारे जीवन में रचा बसा था। आज यूनेस्को का सस्टेनेबल डेवलपमेंट हम पढ़ते हैं। हमारे ऋषि मुनियों ने हजारों वर्ष पहले नदी को माता कहा है, पृथ्वी को माँ कहा है। शायद हमने पूरी पृथ्वी को जिस तरीके से प्रदूषित कर दिया है, उस चीज़ को हमारे ऋषि मुनि बहुत पहले समझते थे और इनकी पूजा करने की बात इसीलिए की थी कि हमारे एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन ना हो। मैं बात कर रही थी सांख्य फिलॉसफी की, जो कपिल मुनि ने प्रकृति और पुरुष के बीच में संबंध की व्याख्या की। ह्यूमन इकोलॉजी और एनवायरमेंटल इकोलॉजी में जो संबंध है, शायद इससे अच्छा ग्रंथ आज तक नहीं हुआ है। किस प्रकार तत्व, किस प्रकार अणु और किस प्रकार मनुष्य, जो आज हम डीएनए की बात करते हैं कि जंतुओं में डीएनए होता है और आरएन आरएनए पादपों में होता है, पेड़ों में होता है, तो जो हमारा सार है उसकी बात प्रकृति और पुरुष के रूप में बड़े ही अच्छे से सांख्य फिलॉसफी में कही गई। और ये कैसे ह्यूमन टेंडेंसी, कैसे हम स्वस्थ रहें, हमारा क्या संबंध है प्रकृति से, कितने जंतु हैं, कितने प्रकार हैं, उनका वर्गीकरण हम आजकल टेबल्स पढ़ते हैं, केमिस्ट्री में भी हम टेबल पढ़ते हैं और इसमें भी वर्गीकरण गैसों का और तत्वों का पढ़ते हैं। ये टेबल्स आप आश्चर्य करेंगे सांख्य दर्शन में हजारों साल पहले हैं। और यो, हम योग की बात करें, योग मानसिक चिकित्सा, इसके साथ साथ शरीर को स्वस्थ रखने का विज्ञान है, आप सभी परिचित हैं। मैं बहुत इसमें विस्तार में नहीं जाऊंगी, शायद समय कम है और कुछ चीजें इसमें छूट जाएंगी। लेकिन जीवन के नियम, मनुष्य की शतायु होना, रोगों के प्रकार, उपचार, एक और चीज जो है हमारा मेडिकल साइंस में चरक सुश्रुत, जो आयुर्वेद उपवेद है। चरक को कहा जाता है कि एडी एक से दो एडी के बीच में हुए हैं और सुश्रुत है तीन से चार एडी के बीच में सुश्रुत का है। चरक मेडिकल साइंस के थे और सुश्रुत शल्य क्रिया के थे, सर्जरी जिसको मॉडर्न साइंस सर्जरी कहता है। चरक और सुश्रुत ने आयुर्वेद की नींव जो बहुत पहले से आयुर्वेद जो उपवेद था उसको आगे बढ़ाने की परंपरा की। सर्जरी में हम बड़े आराम से, पहले भी मैंने कहा था, मजाक करते हैं कि गणेश हाथी का सिर लग गया है। क्या हमने इतनी चीजें सोची नहीं कि एक मनुष्य के शरीर शरीर पे हाथी का सिर जुड़ना, वो सबसे ज्यादा हमारे वैज्ञानिक एडवांसमेंट हजारों साल पहले ऋग्वेद के समय की कल्पना कहेंगे आप, वो तो शायद हमारा एडवांसमेंट ही था। हाथों को जोड़ना, ये सारी चीजें बाद में आई, जो सुश्रुत ने एक परंपरा शुरू की मेडिकल साइंस की। चरक ने बहुत सारी चीजें बताई हैं इसमें जीवन को जीने के तरीके, विष के बारे में उन्होंने चर्चा की है। उन्होंने बात की है चिकित्सा में चिकित्सीय एथिक्स की, जो हम आज के डॉक्टर हिपोक्रेट्स के का की शपथ लेते हैं कि मेडिकल एथिक्स है। उन्होंने बहुत पहले चरक ने चरक सुश्रुत चरक संहिता में मेडिकल एथिक्स की बात की है, वात पित्त और कफ के अनुसार रोगों की बात की है, हर शरीर की प्रकृति की बात की है, क्या बीमारी के लक्षण हैं, क्या चिकित्सा है। विषाणु, आप आश्चर्य करेंगे, आज जिस हम वायरस की बात करते हैं उसमें विषाणुओं का उल्लेख है, छोटे छोटे रोग कारक कीटाणुओं का उल्लेख है हमारे वैज्ञानिक ज्ञान में, इसमें मानसिक रोग और निराशा, आज सारी दुनिया बात कर रही है कि हमारे स्टूडेंट्स मानसिक रोगों से ग्रसित हो रहे हैं, स्ट्रेस मैनेजमेंट, तो चरक इसकी भी बात करते हैं, मानसिक रोगों को कैसे दूर किया जाए, पाचक रसों की बात करते हैं, और इसके अलावा किस तरीके से पाचन क्रिया को हम अच्छा बनाएं, विष किस तरीके के हों, दवाइयों टीकों की बात की गई है कि किस प्रकार उनको दिए जाएं टीके जिससे वो आगे स्वस्थ रहें, नीम के गुण, पीपल के गुण, जड़ी बूटियों के प्रकार, किस प्रकार से दवाइयाँ बनाई जाएं, किस प्रकार घर में सुरक्षित रूप से रखी जाएं। तो उन्होंने पांच जो चीज़ें चरक ने की थी उसमें था औषध, रस, क्रिया, आहार और विहार। और उसके अलावा जब हम शल्य चिकित्सा की बात करेंगे, सुश्रुत ने कैंची, छेदना, यंत्र, उपयंत्र, ये सब के बारे में जो मेडिकल एपरेटस थे उसके बारे में बताया है, किस तरीके से हाथ को जोड़ना है, हड्डी को जोड़ना है, किस प्रकार से कहा जाता है कि कैंसर का भी उपचार उस समय था और शल्य चिकित्सा के द्वारा सुश्रुत ने इसको प्रतिपादित किया था। क्वाथ, दवाइयों बनाने के नियम, और उन्होंने सर्जरी के किस 18 नियम बताए थे, 18 प्रकार बताए थे कि किस प्रकार हम सर्जरी करें। तो हम एक और चीज़ बहुत जो इम्पोर्टेंट बात है, आज हम जेनेटिक्स की पढ़ाते हैं अपने बच्चों को, एम्ब्रियोलॉजी हमारे डॉक्टर्स पढ़ते हैं, जंतु विज्ञान के स्टूडेंट्स पढ़ा पढ़ते हैं। बहुत पहले चरक ने इसमें एम्ब्रियोलॉजी के बारे में बातें की, किस तरीके से नेटल प्री नेटल स्टडीज़ की आज बात होती है, गर्भ में किस तरीके से बच्चा आता है, किस तरीके से उसके आगे का जीवन होता है, किस प्रकार से पौधों में उत्पत्ति होती है। तो एम्ब्रियोलॉजी, जेनेटिक्स, पशु चिकित्सा, आप आश्चर्य करेंगे उस समय पशु चिकित्सा के भी बारे में, आज का जो वेटनरी साइंस है इसके बारे में बात होती है, घोड़े के बारे में, ऊंट, अश्व, और इसके अलावा हाथियों की चिकित्सा, पक्षियों की चिकित्सा, इसके बारे में रस चिकित्सा, जो हार्मोन्स और एंजाइम्स हैं, इनके बारे में उस समय बात की गई थी। तो आयुर्वेद में हमारा एडवांसमेंट, और आज आप कहेंगे कि आज इसकी आवश्यकता क्या है, तो आज आवश्यकता इसलिए है कि एलोपैथी के आप देख रहे हैं साइड इफेक्ट होते हैं, पूरा विश्व आयुर्वेद की तरफ जा रहा है इसके नो साइड इफेक्ट गुणों के कारण। आप घरेलू चीज़ों से किस प्रकार बिना साइड इफेक्ट के स्वस्थ रह सकते हैं, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा शोध की आवश्यकता है। और मुझे खुशी है कि हमारे विभिन्न संस्थान, आयुष मंत्रालय इस क्षेत्र में काफ़ी काम कर रहा है। जो चौथी बात मैं आपसे करूंगी, हमने बात किया था कि किस प्रकार योग आया और किस प्रकार हमारा आयुर्वेद था। तो ये योग को मानसिक चिकित्सा, मानसिक हमारे शरीर को स्वस्थ रखना, शारीरिक मानसिक जिसे कहते हैं कि पतंजलि ने यम, नियम, ध्यान और समाधि की बात की, आसन, आहार, विहार की बात की, और उपनिषदों में भी योग को बड़ा महत्व दिया गया। महाभारत में श्री कृष्ण जब अर्जुन को शिक्षा देते हैं तो उन्होंने योग की महत्ता पे काफी कुछ बताया है, यौगिक क्रियाओं के बारे में चर्चा हुई है और यौगिक मुनियों ने, वैदिक मुनियों ने बात की है कि जीवन एक तपस्या है और इसमें किस प्रकार हम शरीर और मन को स्वस्थ रखें, इस पे बहुत कुछ चर्चा करने की आवश्यकता है, मगर समय की कमी है। मैं अब पांचवें अंग जिसके बारे में मैंने चर्चा की थी कि भारतीय विज्ञान का पांचवा भाग जो कि बड़ा ही इम्पोर्टेंट है, व्यापार, वाणिज्य और मुद्रा विज्ञान। हम व्यापार में आगे थे, जैसा चंद्रगुप्त के बारे में तो आप जानते ही हैं कि उनके समय में किस तरीके से बेबीलोन से, ग्रीस से हमारे संबंध थे। हमारे और उनके जो सिक्के हैं, जो आज भी ग्रीस में जो सिक्के हैं उसमें भारतीय सील मिलता है, हमारे यहाँ ग्रीक कॉइन्स मिले हैं। ये हमारे उस समय की उन्नत व्यापार को बताता है। हमारे यहाँ नाव बनाने का विज्ञान था, हमारे यहाँ किस तरीके से जलपोत बनाया जाए ये एक विज्ञान था, सिक्कों की किस प्रकार ढलाई हो, किस प्रकार हमारे यहाँ कॉइन्स बने, आज जिस हम कॉइनेज साइंस पढ़ते हैं वो हमारे यहाँ उस समय था। हमारे यहाँ विदेशियों से व्यापार होते थे, इसके आख्यान हैं, इसके प्रमाण हैं। और अगर आप कहेंगे कि सिर्फ मौर्य काल तक था या उसके बाद में हमारा जो हमारा व्यापार था, ये गलत है। हमारे वेदों में समुद्र को रत्नाकर कहा गया है, रत्नाकर रत्नों का खान। और उस समय भी हमारे यहाँ याट के जिसको ना, नाव की नाविकों के प्रसंग है और किस तरीके से हमारा व्यापार होता था दुनिया के विभिन्न देशों से, इसकी बात है। तो कॉइनेज एक साइंस था, सिक्का जिसको मुद्रा विज्ञान हम कहते हैं वो उस समय था, धातुओं का और व्यापार और वाणिज्य। कौटिल्य का अर्थशास्त्र तो आज सभी एमबीए इंस्टीट्यूशन में पढ़ाया जाता है। सिर्फ कौटिल्य नहीं, उस समय अनेक ऐसे वैज्ञानिक थे जिन्होंने कॉमर्स एज साइंस एस्टेब्लिश किया, वाणिज्य को विज्ञान का दर्जा दिया और उसमें पूरी दुनिया में किस तरीके से विभिन्न देशों से व्यापार हो उसके नियम थे। इसमें इजिप्ट, मेसोपोटामिया, बेबीलोन और सिंधु घाटी की सभ्यता में भी व्यापार के हमारे प्रमाण मिलते हैं। तो रामायण में भी उल्लेख मिलता है कि किस तरीके से बोट्स के और शिप के द्वारा सेना भी गई, जो एक सेतु तो बना वो तो था ही, उसके अलावा महाभारत में किस तरीके से शिप के बारे में अक्ष अक्षौहिणी सेना तो थी ही, बहुत सारे इस तरीके के ज्ञान विज्ञान का उल्लेख मिलता है। ह्वेनसांग ने इसके बारे में बहुत वर्णन किया है, मेगास्थनीज ने इंडिका में बहुत बात की है, ऋग्वेद संहिता, बोधायन, इन सभी चीज़ों में, इन सभी ने इसके बारे में वर्णन किया है कि हम व्यापार और वाणिज्य में किस प्रकार आगे थे। कंबोज, अशोक और के बारे में आप सभी को पता है, हम साउथ ईस्टर्न एशियन कंट्रीज़ में हमारे किस प्रकार व्यापार थे, हम वाणिज्य में किस तरीके से आगे थे। अपनी बात को मैं थोड़ा सा एक और आज समय की कमी है और शायद इस पे बहुत कुछ बोला जा सकता है, जो अंतिम भाग में लेना चाहूँगी, उसमें आर्किटेक्चर। पूरा विश्व इस चीज़ का लोहा मानता है कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में किस प्रकार वैज्ञानिक पद्धति से हमारे घर वास्तु विज्ञान के आधार पर बने थे। नालियों का उत्तम प्रबंध था, घर पूरी तरीके से चौकोर थे और पूरी की पूरी कॉलोनियाँ बटी बनी, कॉलोनी शेप में बना हुआ था और पूरी साफ सफाई की व्यवस्था थी, जल संग्रह की व्यवस्था थी। जो बात बिग बाथ की बात होती है कि उसमें हमाम थे और लोग नहाते थे, तो वो सारा कैसे जल संरक्षण किया जाए। भारत को एक कृषि प्रधान देश कहा जाता है, मगर आप इस चीज़ को इस क्षेत्र में हम ना जाए, कृषि हमारे जीवन का उत्तम हिस्सा है, मगर हमारे देश में पुरा, जिसे शहरों को पुरा कहते थे, प्रासाद महलों का वर्णन है, तो ये बात कहीं ना कहीं गलत सिद्ध होती है कि आर्य सिर्फ कृषि करते थे। उस समय पुरा और प्रासादों का वर्णन है, शहरों का वर्णन है, नगरीय सभ्यता हड़प्पा को कहते हैं। लेकिन हमारे देश में नगरों का जो बाद में चालुक्य वंश है, मध्य प्रदेश में कल्चुरियन मध्य प्रदेश और इस तरीके का जो आंध्र के पास का कल्चुरियन साम्राज्य था, खजुराहो के बारे में आप सुनते हैं। बहुत सारे दक्षिण भारत में भी उस समय के जो मंदिर हैं, उस समय के जो महल हैं, वो हमारे वास्तु विज्ञान में हमारे पारंगत होने की बात को बताते हैं। ईंटों का, भवनों का निर्माण किस प्रकार करें, मगध साम्राज्य दक्षिण में चालुक्य, मध्य प्रदेश में सातवाहन, ये सारे के सारे जो साम्राज्य थे उनमें वास्तु विज्ञान अपने बड़े ही उन्नत अवस्था में प्राप्त था। तो आज मैं थोड़ा सा इसको वाइंड अप करना चाहूँगी अपनी बात को ख़त्म करते हुए कि जो एक हमारे विज्ञान को बड़ा ही छोटा करके मानने की प्रवृत्ति है कि हमारे विज्ञान में हमने शून्य दिया पूरे विश्व को, हमने एस्ट्रोनॉमी दे दी, और या जो मजाक उड़ाया जाता है हमारे तीज त्यौहार इसको कि आप ये ढोंग है। हर ढोंग के पीछे अगर आप जाएं तो एक वैज्ञानिक परंपरा है। हमारा जो दर्शन है विज्ञान आधारित था, और शिक्षा और दर्शन और साथ ही हमारा जीवन जीने का तरीका पूरी तरीके से वैज्ञानिक है। और आज की शिक्षा में इसको मुझे आश्चर्य होता है कि सत्तर वर्ष बीत गए और एनसीईआरटी ने या हमारी शिक्षा संस्थाओं ने हमारे प्राचीन ज्ञान विज्ञान को दो पन्नों में सिकोड़ दिया। पिछले सात आठ सौ के इतिहास को हम बड़ी बड़ी किताबों में मिडिवल इंडिया और मॉडर्न इंडिया के रूप में पढ़ाते हैं और एंशिएंट इंडिया बड़ा छोटा सा, जो इतने हज़ारों साल के इतिहास को आपने कुछ पन्नों में समेट दिया और जो पिछले सात आठ सौ हैं उसको आप इतना पढ़ाते हैं। हमारे बच्चों को अपने गर्व, गुरूर नहीं होना चाहिए मगर गर्व होना चाहिए। और मैकाले ने का जो गुरूर था कि हम हम ही ज्ञान में आगे हैं, शायद हमारे छात्रों को ये अपनी विरासत है, वैज्ञानिक विरासत को जानने की आवश्यकता है, उस पर अधिक से अधिक शोध करने की आवश्यकता है, जिससे वो गर्व से अपनी वैज्ञानिक विरासत को आगे ले जा सके। और भारतीय जो उन्नत अवस्था थी, जैसे मैंने बताया कि विभिन्न दर्शनों, षट दर्शन के हिसाब से हम वैदिक, हम गणित में आगे थे, हम भौतिक और रसायन विज्ञान में आगे थे, हम आर्किटेक्चर में आगे थे, हम चिकित्सा विज्ञान में आगे थे, हम शल्य चिकित्सा में आगे थे, हम एस्ट्रोनॉमी, कॉइनेज और आर्किटेक्चर में आगे थे। तो ये जो विभिन्न विशिष्टताएं हैं हमारी, वैज्ञानिक हमारी विशेषज्ञता है जो भारत की रही है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा शोध की आवश्यकता है और विभिन्न परिस्थितियों में कम से कम रिसोर्सेज में किस प्रकार हम ग्रहों के बारे में, नक्षत्रों के बारे में, भौतिक और रसायन विज्ञान में, लेबोरेटरीज में हम इस ज्ञान विज्ञान को किस प्रकार हम उन चीज़ों को सीखें और आगे बढ़ें। शायद भारत की जो ऐतिहासिक परंपरा है, एक ठोस नींव जो पे आधारित जो ज्ञान विज्ञान है, उसने हमें अभी तक एक परंपरा के रूप में अक्षुण्ण रूप से भारतीय संस्कृति को जीवित रखा है और हमें इस परंपरा को अपने आगे आने वाली पीढ़ी को शिक्षा के माध्यम से देना चाहिए। और शिक्षा ही एक सशक्त हथियार है जो हमारे उस ज्ञान को संयोजित, समायोजित और जिसे डायनेमिक फ्लो कहेंगे, उसमें एक नदी के नेचुरल फ्लो के रूप में उसको आगे ले जाएगा। तो भारतीय ज्ञान परंपरा के इस श्रेणी में भारतीय विज्ञान की क्या हमारी विशिष्टता थी और इस विज्ञान की आज के शिक्षा में क्यों हमारे छात्रों को पढ़ाने की आवश्यकता है, इस पे हमने चर्चा किया। आप लोग अगर कुछ प्रश्न पूछना चाहें तो स्वागत है आपका, आप कुछ प्रश्न पूछ सकते हैं जिससे हम हमारे बीच में जो एक एक तरफा संवाद चल रहा है शायद उसमें कुछ विभिन्नता आए और हम साक्षी बने इस जो जो ये सोमू जी ने बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव लिया है उसमें। तो प्रश्न मुझे नहीं दिख रहे हैं और संभवतः सभी संतुष्ट हैं और मेरे ख्याल से एक साझा राय बन रही है कि हम वैज्ञानिक रूप से बहुत ज़्यादा विशिष्ट थे और हमारा ज्ञान विज्ञान आज भी प्रासंगिक है। आवश्यकता है कि ये जो ज्ञान पताका है उसको हमारी भावी पीढ़ी ले और पूरी विश्व में भारतीय ज्ञान परंपरा का एक विशिष्ट स्थान हो और जो सर्वे भवन्तु सुखिनः की जो हमारी ज्ञान परंपरा है और सा विद्या या विमुक्त है कि विद्या से ही विमुक्ति मिलती है और विज्ञान का ज्ञान शोध क्षेत्र में हमें स्थापित करें। बहुत बहुत धन्यवाद।